यूं तो ग्वालियर शहर बीजेपी के दिग्गज नेताओं का गढ़ है, लेकिन फिर भी यहां का अंतर्राज्यीय बस अड्डा अपनी बदहाली पर आंसू बहा रहा है। यहां यात्री सुविधाओं का टोटा है। पानी और साफ सफाई जैसी मूलभूत सुविधाओं के लिए भी यात्रियों को परेशान होना पड़ता है। देखिए ग्वालियर से ये रिपोर्ट।
ये है ग्वालियर का अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल। इसकी देखरेख का जिम्मा ग्वालियर नगर निगम के कंधे पर है। निगम यहां बस स्टैंड पर खड़ी होने वाली हर एक बस से सुविधा शुल्क लेता है, लेकिन बावजूद इसके यहां यात्रियों को सुविधाएं नसीब नहीं हो रही। आलम यह है कि दूर दराज से आने वाले यात्रियों को बैठने तक का इंतजाम नहीं, पीने का पानी भी बड़ी मुश्किल से नसीब होता है। बस अड्डे की हालत भी जर्जर हो चुकी है। हजारों यात्री रोजाना यहां से सफर करते हैं, लेकिन ग्वालियर बस स्टैंड पर आते ही उनकी हैप्पी जर्नी का सपना चूर चूर हो जाता है।
सर साफ सफाई सही नहीं है, जगह जगह पानी भरा हुआ है। सर अब तो मजबूर जिसे आना आ जाते हैं अपने और चले जाते हैं, लेकिन रुकने की जगह सही नहीं है। सुविधाएं भी ठीक नहीं है, पानी वानी की भी सुविधा सही नहीं है, बैठने रुकने की व्यवस्था सही नहीं है सर।
नगर निगम 100 रुपये प्रतिदिन लेती है एक गाड़ी से। हाँ, और 1200-1800 रुपये महीने लेते। पानी पीने को नहीं है लोगों, सवारियाँ जो आती हैं वो परेशान होती, प्याऊ लगी थी पहले, अब पानी भी नहीं है लोगों के लिए, तो साफ सफाई भी नहीं है ऐसी।
इस मामले में ग्वालियर नगर निगम के अधिकारियों का कहना है कि ग्वालियर अंतर्राज्यीय बस स्टैंड की नीलामी की जा रही है, इसलिए यहां विकास रुका हुआ है। नए ISBT के लिए स्मार्ट सिटी में काम शुरू कर दिया गया है, जहां बेहतर सुविधाएं दी जाएंगी।
जहाँ तक मेरी जानकारी में है कि अभी वहाँ पे ISBT का जो पोर्शन है उसको पैम पोर्टल पर उसको बेचा जा रहा है, तो उसका ऑक्शन करने के बाद वो ज़मीन वहाँ से निकल जाएगी और ऑलरेडी नगर निगम स्मार्ट सिटी के माध्यम से एक नया ISBT बनाने जा रहा है। तो बेसिकली उद्देश्य यही है कि जनता को सुविधा मिले, बस स्टैंड भी अच्छा व्यवस्थित हो, हमारी खुद की इच्छा है, इसलिए हम लोग नई जगह पर बस स्टैंड को बनाने का प्लान भी बनाए हुए हैं। तो थोड़ा सा वेट एंड वॉच कीजिए, आपको अच्छी चीज़ मिलेगी ग्वालियर में।
बस स्टैंड की बदहाली पर सियासत भी खूब हो रही है। कांग्रेस का आरोप है कि बीजेपी सरकार सरकारी संपत्तियों को बेचने का काम कर रही है। वहीं बीजेपी ने कांग्रेस के आरोपों को बेबुनियाद बताया है।
प्रदेश में बैठी भारतीय जनता पार्टी सरकार लगातार सरकारी उपक्रमों को बेचने का काम कर रही है। लगातार टेंडर हो रहे हैं, चाहे कैलाश शुगर मिल का हो, चाहे ये हो, जितने भी सरकारी उपक्रम है उनको बेचने का काम कर रही है।
वर्तमान बस अड्डे के रीडेवलपमेंट और रीडेंसिफिकेशन की बात है तो वो जो स्मार्ट सिटी का मॉडल था वो पिक किया गया है, वहाँ पे उसमें रीडेवलपमेंट के मॉडल में उसको लिया जा रहा है। तो कांग्रेसी जो आपत्ति उठाते हैं वो बिना तर्क और तथ्यों के उठाते हैं।
कुल मिलाकर नए ISBT के बनने की प्रक्रिया अभी कागजों में है। वहीं दूसरी तरफ अगले फरवरी में इस सरकारी बस स्टैंड की नीलामी कर दी जाएगी। ऐसे में यात्रियों का क्या होगा, इसका जवाब किसी के पास नहीं है। ब्यूरो रिपोर्ट के साथ प्रहलाद सेन, Bansal News, Gwalior.